ओम शांति। आज 16 दिसंबर 2022 है। प्यारे बाबा ने हम बच्चों को याद दिलाया कि ये पतित दुनिया है, पुरानी दुनिया है, तो अब इससे दिल लगानी नहीं है, लेकिन इस दुख की दुनिया से दिल को हटाना है, स्वदर्शन चक्रधारी बनना है और हर एक कदम पर सुप्रीम सर्जन की राय लेनी है। प्यारे बाबा ने आज हम बच्चों को वरदान दिया, दिव्य बुद्धि द्वारा त्रिकालदर्शी स्थिति का अनुभव करने वाले सफलता मूर्त भव। बाबा ने हम बच्चों को सफलता मूर्त भव का वरदान दिया, लेकिन उसका आधार है दिव्य बुद्धि, जो हमें त्रिकालदर्शी बनाती है। ब्राह्मण जन्म का सबसे पहला और विशेष गिफ्ट है हमारी दिव्य बुद्धि। और दिव्य बुद्धि अर्थात हमारी दिव्य समझ, दिव्य समझ, दिव्य ज्ञान जो हमें स्वयं के बारे में मिलता है, बाबा के बारे में मिलता है और समय के बारे में मिलता है। तीन काल के बारे में हमें पता चल जाता है, आदि मध्य अंत का ज्ञान समझ आ जाता है, तो हमारी बुद्धि विशाल हो जाती है, दिव्य हो जाती है। और जब दिव्य बुद्धि से हम कार्य करते हैं, यानी स्वयं को पहचानते हुए, बाबा को याद करते हुए और तीनों कालों को जानते हुए, तो हम त्रिकालदर्शी बनते हैं और हमारे हर एक कार्य में, हर एक कर्म में हमें सफलता का अनुभव होता है। ऐसे भी जब कोई व्यक्ति कोई कार्य करता है, बेसमझी का कार्य कर लेता है, जहाँ पर उसे असफलता महसूस होती है, तो लोग यही कहते हैं, क्या आपकी बुद्धि भ्रष्ट हो गई थी, क्या आपकी बुद्धि काम नहीं कर रही थी कि आप सही डिसीजन नहीं ले पाए, या आपने कोई ऐसा कार्य कर लिया जो करना नहीं चाहिए था। और इसके विपरीत अगर हमारी बुद्धि दिव्य है तो हम वही करते हैं जो राइट है, सही समय पर है और सबके लिए कल्याणकारी है, स्वयं के लिए भी, औरों के लिए भी, विश्व के लिए भी। तो हम अपने दिव्य बुद्धि के स्वरूप में टिके, अपनी दिव्य बुद्धि का स्वरूप अर्थात स्वयं को जानना कि मैं कौन हूँ, बाबा की याद में रहना और तीनों कालों को याद रखना, इस स्वरूप में, इस दिव्य बुद्धि को यूज़ करते हुए हर एक कर्म में सफलता मूर्त बने। ओम शांति।